Hi friends, welcome to Gyanear. दोस्तों आज हम समझेंगे कि भाई किसी को अस्थमा की प्रॉब्लम है तो उसे क्या क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, उसकी डाइट क्या होना चाहिए, इसके बारे में आज हम जानेंगे। बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं, तो इस वीडियो को आप पूरा देखें संपूर्ण जानकारी के लिए। तो शुरू करते हैं। दोस्तों अगर बात की जाए अस्थमा की, तो अस्थमा एक एलर्जिक डिजीज़ होती है जो कि किसी भी व्यक्ति को, महिला और पुरुष हो, एलर्जी के कारण ही डेवलप होता है। तो कुछ चीज़ें हैं जिनको तो आपको टोटली अवॉइड करना चाहिए अस्थमा के दौरान, अगर किसी को अस्थमा है तो उससे, ठीक है। जैसे कि भाई डीप फ्राई कोई भी फास्ट फूड हो सकता है, आपका समोसा, कचौड़ी, चिप्स हो गया, पटेटो चिप्स या नमकीन हो, कोई भी, इनको तो अवॉइड ही करना चाहिए। उसके अलावा टू कोल्ड, मतलब कि बहुत ज़्यादा ठंडी चीज़ें, चिल्ड बोल सकते हैं आप, जैसे कि आइसक्रीम, कुल्फ़ी या कोल्ड ड्रिंक्स, इनको भी अवॉइड ही करना चाहिए। कुछ खट्टी चीज़ें होती हैं जैसे कि दही हो सकता है, मतलब कि थोड़ा पुराना खट्टा दही, फ्रेश दही खाया जा सकता है, ठीक है, फ्रेश दही खाया जा सकता है, खट्टे दही से बिल्कुल बचना है। और लस्सी वगैरह इनको भी अवॉइड करना चाहिए। रॉ ऑनियन, मतलब कि कई लोग होते हैं उन्हें खाने के साथ में प्याज को आ, सलाद के तौर पे खाना अच्छा लगता है, तो प्याज को भी, अनियन को भी अवॉइड ही करना चाहिए। उसके अलावा कुछ फ्रूट्स होते हैं जैसे खट्टे फ्रूट्स, सिट्रस फ्रूट, जैसे कि मौसम भी है, ऑरेंज है, या लेमन या ग्रेप्स, अंगूर, नींबू, मौसम्बी, इन सबको भी अवॉइड ही करना चाहिए। और कुछ एलर्जी जिन पर्टिकुलर चीज़ों से है उनको तो अवॉइड ही करना है, ठीक है ना, कि भाई किसी को मूंगफली से है, किसी को टमाटर से, व्हाटएवर, कोई भी हो सकता है कि भाई एक पर्टिकुलर फूड है जिसको आपको पता है कि ये मुझे सूट नहीं करता है, तो उसको तो अवॉइड ही करना है। अब बात आती है कि भाई अस्थमा वाला व्यक्ति क्या खा सकता है, तो पहले मैं आपको क्लियर कर दूं कि अस्थमा में ऐसा कोई ज़्यादा खास परहेज होता नहीं है, जो भी होता है मैंने आपको पहले ही बता दिया, सब कुछ खाया जा सकता है। अगर स्टैंडर्ड तौर पे बोला जाए तो अगर सुबह सुबह व्यक्ति को कुछ नाश्ते में खाना है तो वो कॉफ़ी पी सकता है, चाय पी सकता है, सूप पी सकता है, ठीक है, और इडली वगैरह, सांभर वगैरह ये खा सकते हैं, ठीक है ना, पोहा है, ये सब नाश्ते में ले सकता है, इडली डोसा ये सब। स्पाइसी तला हुआ ज़्यादा नहीं खाना है, इनसे ज़्यादातर एलर्जी होती है और अस्थमा बढ़ सकता है। तो इडली सांभर ये सब खा सकते हैं, कॉफ़ी, चाय या कोई भी सूप हो सकता है, कोई भी सूप वो ले सकते हैं। अगर बात की जाए ब्रेकफास्ट के बाद लंच वगैरह की, तो और क्या खाया जा सकता है, तो देखो यहाँ पे फलों की बता देता हूँ। कई लोग ब्रेकफास्ट के दौरान सुबह सुबह नाश्ते के टाइम पे कुछ फलों को खाना पसंद करते हैं, फ्रूट्स को लेना। तो एप्पल ले सकते हो, पपाया ले सकते हो, मतलब कि सेब फल, पपीता, इन सबको ले सकते हो। आम भी खाया जा सकता है, ठीक है, आम। और कुछ बिस्किट्स होते हैं ज़्यादा शुगर ना हो जिनमें, उनको खाया जा सकता है।
बात करें अगर लंच की, तो लंच में देखो सब कुछ खाया जा सकता है। याद रहे कि ज़्यादा पुराना दही नहीं खाना और कच्ची प्याज नहीं खाना। भाई रोटी खाओ, चावल खाओ, हरी पत्तेदार सब्जियों को ज़्यादा प्रेफर करें, ठीक है ना। हरी पत्तेदार सब्जियां ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें खाई जाएँ, ठीक। पालक है, अपना मेथी हो गया, या पत्ता गोभी है, फूल गोभी है, ये सब खाया जा सकता है। ककड़ी, ठीक है ना, ये सबको खाया जा सकता है किसी व्यक्ति जिसको अस्थमा की प्रॉब्लम है, ठीक है। और कोई भी जब आप खाना खा रहे हैं, डिनर की बात की जाए अगर, तो डिनर तो जाहिर सी बात है रात में आदमी खाता है खाना, लेकिन अगर आपको कोई भी बीमारी है या इवन अस्थमा है तो आपको शाम को छः बजे से पहले पहले आपको डिनर कंप्लीट कर लेना चाहिए, ठीक है। ज़्यादा लेट नाइट खाना नहीं खाना है। तो यही है कुछ सावधानियाँ डाइट को लेकर अस्थमा के दौरान। तो I hope आप समझ गए होंगे। आ, समझ में आया तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा ही वीडियो आपको समय समय पर मिलते रहेंगे जो कि आपके काम आएंगे। तो आप देख रहे थे gyanear the medical channel, मैं हूं शिवम। तो मैं मिलता हूं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।